तो सर पिछली क्लास में एक बहुत ही simple chapter value of firm start किया। इसके अंदर वैल्यू ऑफ फर्म का मतलब क्या था कि इक्विटी और डिबेंचर और प्रेफरेंस तीनों को ऐड कर दो, that's called value of firm. इधर ध्यान दीजिएगा सभी बच्चे। और साथ के साथ इसमें कुछ हमने एग्जाम्पल भी लिए थे। इसके बाद देखा इसमें ना कुछ अप्रोचेज है। मैंने कहा प्रैक्टिकल क्वेश्चन करना ना तो अप्रोचेज को बिल्कुल ध्यान में मत रखना। जो चीजें बताएं अभी और भी एक क्लास में एक अप्रोच का खत्म किया आपको पता नहीं लगा होगा, आज दूसरा अप्रोच भी तीसरा अप्रोच भी करवा दूंगा, बोलोगे सर इसमें तो अप्रोच का समझ नहीं आया लेकिन आंसर आ गया। अप्रोच सिर्फ थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से है। आगे देखा जाए तो कुछ एब्रीविएशन यूज किए थे और कुछ फॉर्मूला, ये आपके सामने सभी ने नोट कर लिया। और जितने बच्चों की फर्स्ट क्लास है मैं उन सभी बच्चों को बोलूंगा, और वीडियो डाल दिया है कि हाउ टू स्टार्ट क्लास, पहले आप लीवरेज देखें और फटाफट खत्म करें। जितने ये चैप्टर खत्म होगा तो नेक्स्ट यूनिट के अंदर आप आ जाएंगे और अच्छे से समझ में आएगा आपको, ठीक है ना। और मैंने बताया था पहले क्या क्या स्टार्ट करना नहीं करना एंड ऑल, सारी चीजें बता दी थी आपको मैंने। कुछ क्वेश्चंस किए थे, 8.2 कर लिया हमने, 8.3 कर लिया, 8.4 अभी करेंगे, इसके लिए थोड़ा अलग से करेंगे। चलिए हम 8.5 कर लेते हैं, 8.5 कर लेते हैं पहले। आ, सर सेकंड पार्ट में मार्केट वैल्यू, मैं टेस्ट का डिस्कशन लास्ट में करूंगा, अभी टेस्ट के बारे में कुछ नहीं बोलना चाहता मैं। क्लास को स्टार्ट करते हैं फिर हम टेस्ट पे आएंगे, ठीक है ना। नहीं तो फिर उसको जस्टिफाई करने में, टेस्ट को समझने समझाने में आज का वक्त निकल जाएगा। मैं लास्ट में टाइम दूंगा ना, मैं ही अवेलेबल हूँ। बहुत सिंपल सा चैप्टर, क्या कहता है क्वेश्चन में, ध्यान दीजिएगा। ABC limited with EBIT, sir EBIT कितने हैं? 3 lakh, is evaluating a number of possible capital structure. भैया एक मैनेजर होगा, उसने बोला कि ऐसा करो, ऐसा करो, ऐसा करो, ऐसा करो, मतलब बहुत सारे ऑप्शन दिए। Which capital structure do you recommended and why, कौन सा कैपिटल स्ट्रक्चर दोगे और वाई। जहां पे हमारा शेयर होल्डर का फायदा होगा वही, के ही ज्यादा हो जाए, और सारी चीजें अभी देख लेंगे। पहले कैपिटल स्ट्रक्चर, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, हर किसी का डेट दे रखा है, मजे की बात, और डेट का परसेंटेज दे रखा है और के ई दे रखा है। तो आपका वही कैपिटल स्ट्रक्चर सबसे बढ़िया है जिसका वी यानी वैल्यू ऑफ फर्म क्या हो, सबसे ज्यादा हो।
जिस ऑर्गेनाइजेशन जितनी बड़ी हो जाएगी अगर हम कैलकुलेशन करें तो वो उतना बढ़िया है, तो जिसका ज्यादा वैल्यू ऑफ फर्म वो उतना बढ़िया, बड़ी सिंपल सी बात है। तो चलिए हम इसमें देखते हैं कि कैपिटल स्ट्रक्चर में कौन-कौन सा पार्ट आएगा। कितने पार्ट दे रखे हैं? पांच, पांचों कर देते हैं, पांच कॉलम बना लेते हैं फटाफट। अब देखिए इस क्वेश्चन में तो कोई अप्रोच ही नहीं है। चलिए देखिए पांच कॉलम बना लिया गया आपके लिए, पांचों एक बार में खत्म। One two three four five. पहला कैपिटल स्ट्रक्चर डेट है, ईबीआईटी तीन लाख है, तो हर किसी में ईबीआईटी जो रहेगा तीन लाख ही रहेगा। ईबीआईटी तीन लाख, तीन लाख। अब सबसे पहला काम क्या होता है सर? इंटरेस्ट माइनस करना। चलो इंटरेस्ट माइनस कर देते हैं। इंटरेस्ट पहले वाले डेट में ध्यान देना, तीन लाख का कर्जा है और उसके ऊपर कितना ब्याज? टेन परसेंट। तो पहले वाले का क्या आएगा सर? दूसरे वाले का हर किसी बच्चे को पता होना चाहिए, हर एक स्टूडेंट को पता होना चाहिए कि इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट किया जा रहा है। और इसका क्या आएगा? फिफ्टी फाइव। और इसका, और इसका देख लेना, मैंने डायरेक्ट लिखा है, आप भी चेक करिएगा एक बार, कहीं क्या पता मेरे से कैलकुलेशन में मिस्टेक हो जाए। चलिए ये क्या आ गया? ई बी टी है ना, टू सेवेंटी, टू फोर्टी या sixty, two forty five, two twenty eight, two sixteen. मजे की बात, सवाल में टैक्स है ही नहीं, टैक्स नहीं है। तो ई ए टी, ई बी टी को ही मैं क्या बोल सकता हूँ? ई ए टी भी बोल सकता हूँ। नाइनटी एट है, इसलिए मैंने कहा चेक कर लेना, पक्का नाइनटी एट। हाँ, बच्चों का भी आ गया नाइनटी एट है, ठीक है।
एक लाख, दो लाख, है ना, ठीक है। अब यही ईएटी बन जाएगा जो ईबीटी है, यही ईएटी होगा क्योंकि टैक्स है ही नहीं। चलो माइनस कर देते हैं, लेस कर दो टैक्स, ठीक है ना, यही आ जाना है। आपकी तसल्ली के लिए और फॉर्मेट के लिए किया है। ये आ गया ईएटी लो। अब इक्विटी का फॉर्मूला क्या होता है sir? E is equal to EAT divided by K है कि नहीं? यानी E is equal to EAT, sorry, तो मैं फॉर्मूला उधर लिख दिया है, इधर लिखने की जरूरत नहीं, मैं सीधा यहाँ ई निकाल लेता हूँ, लिख देता हूँ। चलो EAT divided by K E, K E सभी पॉइंट पे गिवन है, हर एक केस का ना के ई गिवन है। ईबीआईटी है सर, ईबीआईटी है, मैंने ईबीआईटी तो लिखा है, यहाँ पे ईबीआईटी है, नहीं नहीं नहीं, वो वी में है, यहाँ पे ईएटी होता है, ठीक है। आप फॉर्मूला चेक करिएगा, कहाँ गया मेरा कैलकुलेटर, ये रहा। तो अब मैं निकालूं अगर 270 डिवाइडेड बाय पहले का 12% है तो 0.12, तो ये आ गया पच्चीस लाख बाईस लाख पचास हजार। दूसरे का दो साठ डिवाइडेड बाय कितने परसेंट भाई, 12.5, 0.125, बीस लाख अस्सी हजार। आप भी चेक करते जाइए, यही आ रहा है ना। एक का चलो मैं करके दिखा देता हूँ। ईएटी क्या था, 270, 12% को 0.12 कह सकते हैं, दो पैंतालीस, वन एट, वन फोर, पंद्रह बीस, वन वन।
ये फाइव भी है क्या यहाँ? ठीक है। अब मेरे से पूछो सर कौन सा बढ़िया, तो मैं कहूँगा वही बढ़िया जिसका वैल्यू क्या हो ज्यादा। तो सबसे ज्यादा वैल्यू कैसे निकालेंगे? अभी तो ई पता चला है, इसके अंदर और क्या ऐड ऑन कर दो, डी। डी मतलब डिबेंचर, और ई प्लस डी कर देंगे तो क्या पता चलेगा, वी। तो डिबेंचर तो हर किसी का गिवन है तीन लाख, तीन चार पांच छह सात, तीन चार यहां पांच आएगा। तो ये कितने आ गए, तीन पच्चीस लाख। थोड़ा वी को नीचे ले जाते हैं भाई साहब। इसका कितना आएगा, चौबीस लाख। अभी तो नंबर वन वाला आगे है, अठारह पांच तेईस लाख, ये भी पीछे हो गया। पंद्रह छह इक्कीस लाख, ये भी पीछे। अरे ये तो सबसे बेकार निकला। तो भैया सबसे बढ़िया किसको बोलोगे आप? प्लान नंबर वन को बोलेंगे, सबसे बेस्ट प्लान नंबर वन। अब आप ना यहाँ पे केओ भी निकाल सकते हो, तो मैं केओ भी निकाल देता हूं। सर केओ क्या होता है? Overall cost of capital. KO is equal to E B I T one minus T divided by V, है कि नहीं? अब यहां वन माइनस टी होगा ही नहीं, पूछो क्यों? टैक्स ही नहीं है सर। तो आप फटाफट से देखो, इसको डिवाइड किससे कर दो, सिर्फ वी से। किसको? इसको वी से डिवाइड करके केओ निकाल लो, यानी तीन लाख डिवाइडेड बाय, पहले का आ गया ग्यारह पॉइंट छिहत्तर, eleven point seven six, three lakh twelve point zero nine six, three lakh तेईस चौदह आठ सौ पंद्रह, ट्वेल्व पॉइंट नाइन फाइव।
Fourteen point one five, sixteen point. अब देखो कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या होता है, कंपनी के ऊपर कितना प्रतिशत बर्डन पड़ा, कितने परसेंट इक्विटी डिबेंचर प्रेफरेंस को बोझ पड़ रहा है, देना ही देना है कितने परसेंट। तो भैया जितना ज्यादा परसेंटेज आएगा देने का वो तो खराब है ना कंपनी के लिए। तो आप परसेंटेज के बेस पे देखेंगे, जिसका सबसे कम परसेंटेज वो बढ़िया और जिसका सबसे ज्यादा परसेंटेज वो बेकार। इससे दोनों ही वेरीफाई हो गया कि कब क्या ले रहे हैं। तो ये था क्वेश्चन नंबर 8.5 और ये पूरा इसका सॉल्यूशन इस तरीके से था। किसी बच्चे को कोई डाउट बता दीजिए, जितने बच्चे लाइव में हैं किसी को कोई भी 1% डाउट है तो बताइए, नहीं तो हम अगले सवाल पे चलेंगे। अब क्लियर है पूरा?